दीनित नेपाल को कणाली अंचलमा अबस्थित मुगु जिल्ला आख्णयै मौलीक संस्कितीर फरक जीवन साटि डीक बिकट र Cup दुर्गम हिमाली जिल्लाओंero नेपाल को सब्बंदा ठुलो ताल को परिचैपाया को रारा तालंपनि ये जिल्लामा अबस्थित छो एस जिल्ला मा छायानात रेणमक्षे खेसमालीकार लगायातका पवित्र धार्मी इस्तलारूपनी रायकासन। 3535 बर्ग किलो मीटर चेत्र फल भायको। एस जिल्ला को पुर्वा मा डोलबा, पसिम मा बाजुरा, दच्छेन मा जुम्लारा, उत्तर मा चिन को सोशाचित चेत्रा किपद रायको छा। यो जिल्ला सम्मिनरी सतावाटा 12201 मीटर देखिए 6660 मीटर सम्मको उजाईमा रायको छा। कर दो कर दो मुगु जिल्लामा तुप्रे किशिन का संबावेतारा गुद्देखिंचा। उच्चा हिमाली पस्ती समय अनुसार को मिल्लो दिल्लो आवा पाने याको बाउगलिक बनावर्ली करदा। एस जिल्लामा किर्शी ब्यवसाय, पशु पालन, पेडा पालन, पागरा पालन, तरकारी खेती, मौरी पालन जास्ता ब्यवसायको संबावना अरू, देखिदा, देखिदाई पनी, हाल संबा एस जिल्लाका बाटिन्दा हरूको, आर्ती इस्तिती कमजरी का कारण, उक्ता पावना हुना शकेको ठीयना। यो आयोजना अक्टूबर 2017 मा चालू रहने छा। आयोजना को प्रस्थावित लागत दुई अरब पचास करोड रहे को छा। आयोजना को उद्देश्या। उच्च पहाडी जिल्ला का बासिंदाहरू को आया बिर्दी गरने र जीबिको पार्जनना दिको सुधार ल्याहुनी रहे कोछ। आयोजना लागू भैका जिल्लाहरू मा खिर्षी व्यवसाय हरू। व्यवसाय करूबले संचालन हुने 7,500 थाई रोजगारी सेर्जना हुनेरा बार्शिक 2 करोड अमेरीकी डॉलर बराबर को खिर्षी उद्दाहरू बिर्दी हुने। आयोजना का सववागी व्यवसाय अरूले आयोजना को अंत्य पस्यात आहनो लगानी मा 15% पर्तिकल प्राप्त गरने। चलबा युग परिवर्तनले पार्ने असर नियूनी करन करना थानी ये समुदाराई सयो खुगने येस उपा आयोजना को लथ्षे रहेको छ। उग्था आयोजना नेपाल का दह जिलomma हरूमा लागुवएको छ। पुर्वा अंचल मा संखुवा सबा र सोलुखुम्बु मतमा अंचल मा दोलका र रसुगा पसीमा अंचल मा मनांग र मुस्तांग र मत्य पसीमा अंचल मा डोलपा मुगु जुम्ला र उमला जिल्ला मा लागु बयकुछ येस हैगरी उपा आयो जनाले येस मुगु जिल्लामा पनी बिविन्न किसिम का ब्याबसाई कामरू थालनी गरे कचा। अगरिंन्न का सातै ग्रीन हाौश को सहाताले बे मौसमी तरकारी उत्पादन गरी बजारमा बिकरी पितन गरेरा नांक आया आर्धन गरे को कारी की बाडा दुए लालचा को महादे फ़लफ़ तदा तरकारी उत्पादन फम मुगु जिल्लाम कय उधाहनगे रोब मा देहना सक कि जा हैं। पाइला को उनुपादमा यो देरे सोहद वही राजा है, पानी को सुविधा पहनी भाशी जाई को जसरी चे फाइदा वही राजा है यह सोही गरी सोही ना ताज तरकारी ताथा खलकोल पर्षोदन, फंको और को उदान पनी यहनों सक्चौनुँँ यौनाले मुलाइ सोहग गरे देकि मुलाइ देरे ने भाइता पयाव, यह को अगारी सोहग नागत मुलाइ अलिकर्टि अर्थिक इसामा गारो थियो, और यो बच्छ आप तरकारी अरु प्याज लशुन अनि शाज अरु गरने टोमाटोर कजी राख्या चुं इवा गंबडी में विग्रिम चार अलो यह ले गर्दा हैरे फुला आर्थिक इसाम देरे फायदे ने चार अलो यह वटा बच्छार काठफंड द रार परिछा देर जा जल कर दो मैं यह वोग आयोजाना को अलिकति आमीले इतिहास को रूप मा एहरनो परदा ACI Vikas Bank ADB को आर्थिक सहयोग मा यो आयोजाना चार बर्षा बिगत चार बर्षा देखी नेपाल का दसोडा उच्छा पाड़ी जिल्लारुमा लागूंदे आयोगोछा आमरो करणाली अंचलमा यो आयोजाना कालिकोट बहएका चारोटे जिल्लामा संचालन रह गोछा आमरो जिल्लामा यो कारेक्रमको अहले सम्मको अमीले प्रगती अबस्था खेरने हो बनी अईले 2023 साल भाद्र महिना सम्मामा अमरोज जम्मा 45 उपा आयो जना आरू सम्झावता संपन्न वाई सकेका छन रती सम्झावता संपन्न वाई सकेका उपा आयो जना आरू अईले संचालन को क्रम्मा चोवाली सोटा उपा आयोजाना आरू संचालन रदछन अर्थात एउटा आयोजाना उपा आयोजाना ले चाई सम्झोत आनुशारको कारे संपनन गर्न न सकेकोना ले रद्धवयक अबस्ता छावाने 14. उपायाजनारु संचालन रच्छन जस्मद्दे हमरा 12 उपायाजनारु ले पूर्ण रूपमा उपायाजना संपन्न भाई कना संपूर्ण रूपमा भोगतानी भाई सकेको छा बने 15 वटा उपा आयजाना आरुको आमसिक रुपमा कारे सम्पन न भई आमसिक भोगतानी भायको छो रह 17 वटा उपा आयजाना आरु सम्झवता सम्पन भायका तरह भोगतानी अईले सम्मा उना नसकेका अवस्तामा रहका छन ये शरी आलसम्म सम्झावता संपन्न वैसंचालन मा रहे का 44 उपायजाना अंतरगत एस आयजाना ले मुगु जिल्ला मा जम्मा 7 करोड 30 लाख 49,000 रुपियां को लगानी गरी जिवी को पार्जन मुखी रूप मा रहे को किर्शी तथा पशुपालन बेवसाय लाई बेवसाय जन्या बेवसाय उन्मुख किर्शी मा परिवार्तन गारने लाख्षे लिये को छा उपायोजनाले जिल्ला का बिविन्न ठावु में किर्शी बेवसाय संग्संगाई उर्द्य गरुबनी संचालन मा लियाये को छा गमगडी बजार मा रहे को ताउरोटी उत्पादन र जारोगटे को पाइंचा दोतक ли अजरोटी मा पनी बाया ठेसमा प्रिवाने के थचाँ पुन club को जोतु Lee выдs tuning पहलता नहीं हो जाके रम्ले बाइब करते हुआ पहला को सान अतिना थे होगा अली किते आखले खाना अपरई मुन थे होगा आखना बाल्बचा मुन थे होगा अरला रुजगार दिना सकिन थेना अधने हमाली ले सब्पाप परे देखिए लगाना शुक्त बश्तिर गतापर्श को लाम खऴेका कारा गिर्शी उत्पादमा रास आउनुका साथ है पसुच वपायालाई चर्क को समाष्या न बरेको ओइना। येश оды सवास्ता में या का विच्रा हरू लाइ पहरा पालन पेडा पालन जाक भीव सायलाइ हिन्याय जनाली स्याग पुरियाइको देखी हुँचा। येस इमाली आया जनाले अन्य कारे संग्संगाई गाई पालन, मौरी पालन जस्ता प्यवसायलाई पनी स्वयोग करे कोशा ये समयवसायलाई जहां, गालन जस्ता श्राम्री बाच करे कि अभार। ओंकाणऐ हमा उड्ड़ी और आयोजनाय को तर्फसत हमले किये देखने सक्षाओं, इसमा उड्ड़ मेरिशमी अरूलेजम्मा वीश पर्तििसत मात्रे लगाणि गरदशन मनि आयोजना को तर्फबाट अस्षी पर्तिसत सम्म आर्थिक सयोग अर्था आर्थिक लगानी उनी वेवस्ता रहे कोछ जुन चाइं अन्ने आयोजना अर्था सरकारी कारेक्रम अरुबन्दा प्रिथक रहे कोछ एसाई कारणले पने हिमाली आयोजना जिल्ला का उद्धम मुखी अर्थात बेवसाय गर्ना इच्छुक रहे का किर्षक किर्षी बेवसाय गर्ना इच्छुक रहे का अर्थात पशुपालन बेवसाय गर्ना इच्छुक रहे का उद्धमी अरुका बीच अत्यन्त लोग प्र चाहिएए पनी जिल्ला मा शांचाली छनु राडी पार्खी जन्ने उद्धक बेवस आये संचालन। घोजीहारी काका आर्रेकर मरू तेस्ता किसिम का कारेकर मरू का लगायत। किर्शी वेवस आये संचा संबंधित आये जनारू मा खास गारेरा वेमोशमी तरकारी खेती आये जनारू, रत्यशेगरी मोरी पालं, च्याउ खेती, जस्ता उपा आये जनारू, जिल्ला मा शांचाली अतेंता लोख प्लियो रूप मा रहे का छन। किर्श jakiś किर्शे का येवसार का खुकिता बस्ता आये जनारू. जल weißनंग। किर्शी अघ्वसी कत रूगने जनारू युल्ट लुट डियाजन अले मुलाई आर्थिक स्वयग गरेको थियो जुन युग मोरी पालन बेव सायग सुमन्दिक जब के एक दूई गाड और पनी मोसंगा एक दूई ओटा गाड की वने अईले मुईले बेव साह करूम माउरी पाले र आपनो जीबी का निर्वाग साजीले संगा गदने अफसर पाया को छूंग जान परिवार लाई लुगा खाना र बच्चा लाई बच्चा लाई बच्चा लाई पठन पाठन संम्मा अब यो वसायले स्वजिले संम्मा गदना अब लेकान बच्चा लाई बच्चा लाई खाल बच्चा लाई लुगा लुगा निर्वाग साज़ा चौम दिदाई आया कुछ आर्थिक वेवस्तापन महत्यो पुरा हो, वन्नेपुरा लाई चाहिए बढ़ावादीन, महत्यो दिना को लाई यो तालीम्हा आयदाना गरिये पो हो हम्रो राष्टाले, देश किसी परदानु बन्ना बन्नही किसी बेड़ी रात धीचावन भयका अबस्तार में, तेसलाई किसी पर्दान नहीं राहनु पर्में, मार्गारू हमीले तीन दिन को दोरानमा हिमाले आयाजनाले उपलगदा गराये का उपायाजना हरू का विवसाय हरूलाई आकनो विवसाय कसरी विवस्तीत तरीकाले मुनाफाग आरजन गरने इसापमा लईजाना सकीन छावने किसीन को तालीम संचान गरे का आकनो कर दो पुच्प पहादी किर्शी ब्यामस आयता था जीवी को पार्जन सुधार आयो जना नेपाल सरकार पशुपणची विकास मनत्रालाय अंतर गर suspension बशुष्या बिपाग मार्पत स्वन चालन भायको चा यो आयोजना को क। केनरी ये इस्तर माय आयोजना द्यबस्तापन इकाई को रूप मां पर..शिषेवा भिभाग मां ये शकुर आयोजना द्यबस्तापन इकाई रहायको चछ। ये सियाली विकास पहिंको आर्थी सयोग मां बिगत चार पर्षा देखी नेपाल का दो सोटा उच्च पहाडी जिल्ला मां लागु देए आयको छा। कणारी अंचल का चार पर जिल्ला अरू जुमला हुमला डोल्पा मुगु मां सो आयोजना लागु बायको छा। सो अंतरगार मुगु मां 2013 साल बहाद्र मैना सम्मा मां जम्मा 35 उपा आयोजना हरू सम्जोता बहिशागे का छन। जस मद्दे 44 उपा आयोजना हरू संचलन मां रहे का चन। येस आयोजना ले मुगु जिल्ला मां 7 करोट 30,49,000 रुपईया को लगानी गरी। जिबी को पार्जन को रुप मां रहे को किर्षी तथा पर्षोपालन ब्यवसाया लाई। ब्यवसाया उन्मुक किर्षी मां परिवर्तन गरने लच्छे लिएको चा। येस मद्दे आयोजना ले 44 उपा आयोजना तरगत सम्जोता बहिए अनुरुप पाच करोट 84 लाग 31,000 रुपईया। हिमाली आयोजना को तरह बाट कारेक्रम सम्पन गर्ना का लागी 1,46,000,000 किर्षा गरुले आपने लगानी गर्नु पर्णे चा। गरिवी को रेखामनी रायका मुगाली जनता हरुलाई हिमाली आयोजना बाट लावानमित भई आखनो आर्थी स्थिती में सुधार आउनुका साता है मनग्य आया आर्जन बाएकाले ये सिमाली परियोजना प्रत्वी खुशी बेक्ता गर्चन। है उद्धमी बने जनतालाई सिवाद्यू जनतालाई सिवाद्यू पसु बेखिये गरेर नापाल्यू सितल दिन जासी मली दे बसाए नर्चो पन्नी लाए साथ दिन जानी मली दे बसाए नर्चो पन्नी लाए साथ दिन जानी मली ले झाल झाल